मूवी स्टार्ट होती है पर हमें बड़ी सी एक स्कूल दिखाई गई है यह पीरेट नाम की स्कूल है और यह बहुत ही फेमस है यहाँ बहुत स्कॉलर लेट के पड़ते है यहाँ हमें हमारा मेन क्यारेक्टर दिखता है इसका नाम चारली होता है यह जो वीक होता है यह थैं पर जाना होता है जब चार्ली स्कूल से बार आता है तो इससे भी बात करने लग जाते है इन लेड़कों में से सबसे पिगड़ा हुआ है रिच होता है यह इससे कहता है कि तुम्हें हमारे साथ स्कींग आ सकते हो चार्ली को जब वहाँ जाने का रेट बताता है तो चार्ली इसलिए मना कर देता है चारली एक पूर बैंग्राउंड जाता है उसके पास इतने पैसे नहीं होते थैंसगीविन आने से पहले जो छुट्टिया होती है इसमें वो जॉब करने वाला है उसे जो पैसे आएंगे इसे वो अपने घर जा सकता है चारली इन सब को मना करकर आगे चला जाता है चारली फिर अपनी जॉब इंटर्व्यू के लिए एक घर में आ जाता है यहाँ जो लेडी रहती है उसके ओल्ड फादर होते है यही हमारे करनल है यह जो लेडी है यह अपने हस्बंड के साथ जड़ा थैंक्स्विन पर बाहर जाने वाली है पर इसके जो फा फौर हो रूड इस तरह का करेक्टर हमें दिखाए गया है चारली बताता है कि मेरी मदर कंविनेंस टोर चला थी है चारली जब बोल रहा होते है कि कैसे हो यहाँ रहना अपपोर्ड कर सकते है तो फ्रांक बोल हो जाता है फ्रांक कहता है कि क्या तुम मुझे पैर्ट्रोस क जॉब मिल सकता है फ्रैंक की बेटी कहीती है कि तुम ही तो इस इंट्रव्यू के लिए आये हो तुम्हें इस जॉब लेना पड़ेगा 300 डॉलरस हम तुम्हें देंगे यह बहुत ही easy job होगा वो कहता है कि easy job है ऐसा मुझे नहीं लग रहा फिर फ्रैंक की बेटी कहीती है मुझे इस holiday की बहुत ही जुरूरत है अज तुम्हें जॉब नहीं लोगे तो बहुत ही ब्रॉलों हो जाएगा वो फिर उससे confidence देती है वो कहीती है फ्रैंक ज़रा tough लगता है पर जब विकेंड खतम हो जाएगा तब तब तुम अच्छे best friend बन जाओगे चारली को भी पैसो की जरूरत होती है फिर जॉब लेने के लिए वो ready हो जाता है चारली रात में लाइबरेव में काम करता है लाइबरेव में जो बिगड़े होए बच्चे थे उसमें से एक विली भी होता है विली रात तक इस लाइबरेव में रुखता है और यह दोनों फिर बाहर आते है जब यह अपने रूम तक जा रहे होते है तब जो बिगड़े होए दूसरे बच्चे थे इनको देखते है जो लैमपोस्ट होता है इस लो बारा सब बोलूम भी हो लगा रहे होते है तब ही उनके एक प्रोफेसर भाहा थी है यह इन सब को देख लेती है विली इसको कवर करने की कोशिश करता है पर एक करने बाता नेक्स दिन स्कूल में जो प्रिंसिपल आता है तो लैमपोस्ट के नीचे ही वो गाड़ी लगाता है यह जब गाड़ी लगाता है स्कूल का जो स्पिकर होता है वो बजने लग जाता है जो सरारीदी लड़के थे यह कॉमेंटरी करने लग जाता है वो कहते है कि प्रिंसिपल ने मैनेजमेंट की चाटी है इसे वज़े से इसको एक कार मिली है किया जब वो कहे रहे होते तो बॉलून फुला लेते है इस बॉलून पर प्रिंसिपल का गंदा कार्टून भी होता है यह देखका प्रिंसिपल चीट जाता है और इस बॉलून को फोर्ण नहीं गोशिश करता है जब फोड़ता है तो इसमें बहुत ज़रा पेंट होता है इस पेंट से ही कार पूरी खराब हो जाती है इसके बाद हमें डारेक्टी प्रिंसिपल के ओफिस में विली और चार्ली ये दोनों दिखाए गए है टीचर ने इन दोनों को देख लिया था पर जो लड़के थे इन्हें वो देख नहीं पाई थी अब प्रिंसिपल इन दोनों से पूछता है कि कल रात क्या हुआ था मुझे सब कुछ बताओ यह दोनों कहते हैं कि हम सही से देख नहीं पाए फिर विली को प्रिंसिपल अपने ओफिस से निकाल देता है इसके बाद वो चारली से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो प्रिंसिपल फिर चारली को एक ओफर देता है वो कहता है हावर्ड में मैं एक लड़के को अडमिशन दिला सकता हूँ पर इसके पहले जिस लड़कों ने ये सब किया है इनके नाम उसे देने पड़ेंगे चारली अपने फ्रेंड्स का नाम नहीं बता सकता क्योंकि उसे ही गलत लगता है इसलिए वो मना कर देता है ये चारली को बोलता है यहीं तुम्हें ज़रा टाइम देता हो विकेंड पर सोचो और इसके बाद मुझे फिर सिक कहो निक्स दिन चारली फ्रेंक की पास आता है फ्रेंक की जो डॉटर है अवो यहां से जा रही है फ्रेंक चारली को उसके कबड़े फोल्ड करने के लिए कहता है चारली उसे पूछता है क्या हम कहा जा रहे है वो कहता है कि तुम तुमारा काम करो जादा कुछ सवाल मत पूछो जैसे फ्रैंक की बेटी वहाँ से चल जाती है तो फ्रैंक रेडी हो जाता है बहर फिर एक डैक्सी आती है वो कहता है कि चलो अब हमें चलना है चार्ली कहता है कि मुझे पता नहीं था कि हमें कहा जाना है फ्रैंक कहता है कि मेरे डॉर्टर तुमें कहना भूल कही है चार्ली जब उसे पुछता है कि कहा जाना है तो कहता है कि हमें न्यूय यॉक जाना है चारली उसे कहता है कि मैं न्यूयॉक नहीं जा सकता ये इसके लिए ज़रा ज़्यादा responsibility हो जाएगी इसके बीचे एक reason है फ्रैंक को ज़्यादा दीख नहीं पाता है ये practically अंधा ही होता है एक अंधे आदमी को न्यूयॉक ले जाना ये बहुत ही गलत हो जाता है इसलिए ये मना कर रहाता है फ्रैंक कहता है कि क्या तुम responsibility से डर रहे हो वो फिर उसे force करता है और लेकर ही जाता है फ्रैंक ने first class ticket book की होती है वो फिर plane में alcohol मंगवाता है जब उसे self करने के लिए aero stress आती है तो उसे खुजबू से उसने जो cent पहना है ये वो जान लेता है इसका नाम क्या होगा ये वो गेस करता है और उसे नाम से पुकारता है नियूयॉक में आने के बाद एक five star hotel में आते है यहाँ बहुत सारी और call होती है फ्रैंक को ये सुनकर अच्छा लगता है और कौन-कौन से ब्रैंड है ये वो चार्ली से पोचता है चार्ली फिर एक call लगाता है को आपने लिए एक limo book करता है एक बड़े से hotel में जाकर वो dinner करने वाले होते है चार्ली फ्रैंक से कहता है कि ये सब तुम क्या कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ dinner नहीं कर सकता मुझे फिर से घर जाना पड़ेगा फ्रैंक कहता है कि तुम मेरे साथ आयो मैं तुम्हें बीना खाये पिया नहीं छोड़ सकता तुम्हारे जो flight है ये 10 बज़े है तब तक तुम क्या करोगे हम जाकर खाना खाकर आ सकते है चार्ली भी अब इसके लिए मान जाता है जब ये लिमो में होते है फ्रैंक को लगता है कि चार्ली ज़रा अनकमफटेबल है उससे बोलता है कि कुछ ना कुछ तो तुम सोच रहे हो मुझे बता दो कि क्या तुम सोच रहे हो फिर चार्ली उसके स्कूल में जो भी इंसिडेंट होआ है ये सब उसे बताता है फ्रैंक उसे बुछता है कि ये जो विली है इसके फादर रीच होंगे फ्रैंक उसे कहता है कि वो रीच है और तुम पूर हो इसमें ज़्यादा सोचने कि कोई भी ज़रूद नहीं है जब ये होटेल में आते तब चार्ली उसे पूछता है कि इतना ज़्यादा बड़ा होटेल तुम कैसे अफ़ोड कर सकते हो फ्रैंक केता है कि मेरे जो पेंशन में किरा थी फैमिली थैंक्सगिमिन वो करना चाता है और ये सब हो जाने के बाद वो अपने आपको मार देने वाला है ये वो चार्ली को बताता है चार्ली सप्राइस चो जाता है उसे धक्का लगता है उसे बोलता है कि ये तुम क्या बोल रहे हो फ्राइंक फिर्ट से उसे कहता है मैं अपने आपको मार देने वाला हूँ ये फिर डिनर करते फ्राइंक फिर चार्लिस से कहता है कि तुम्हारी जो फ्राइट है ये आप मिस हो चुकी है जो एक्चुल ताइम था उन्हों बजे का था पर इसने दस बजे बोला था उसे कहता है कि कल मुझे तुम्हारी जरूरत पढ़ने वाली है तुम्हें यहां रुकना चाहिए दोस्तों के लिए एक दिन क्या होता है चार्लिवी भी मान जाता है आज थैंक्स गिविन है तो फ्राइंक का जो ब्रदर है उसके घर पर फ्राइंक और चार्लिवी आते है जब वो यहां बोचते है तो किसी को भी खुशी नहीं होती फ्राइंक को जो नेफी होती है नेफी की वाइफ होती है यह भी बाहते है पर इनको भी उनके नाम से वो नहीं पहचानता फ्रांक का ब्रदर चार्ली से पुछता है कि तुम कौन हो वो कहे देता है कि वो इसकी कहर करने के लिए आया हुआ है फ्रांक सुसाइड करने वाला था इसलिए फ्रांक के ब्रदर को ये कहता है कि ये बहुत इलोनली है फ्रैंक का ब्रदर गहता है कि तुम तो अपने घर लेकर जाते मेरे घर क्यों इसे लेकर आये हो यह फ्रैंक सुन लेता है फ्रैंक और उसके ब्रदर की फैमिली यह सब अपलांज करने के लिए बेट जाते है अपने ब्रदर से बात करकर वहाँ से फ्रैंक चला जाता है नेज़ दिना में दिखता है कि फ्रैंक के पास एक गन होती है इस गन को तोड़कर वो फिर इसे जोड़ रहा होता है वो चार्ली को बताता है कि मेरा टाइम काउन करो उसे 30 सेकंड ही लगते है उसे 25 सेकंड चाहिए होते है चारली एक अगन देखकर डर गया होता है फ्रांक अपने आपको मार सकता है इसा उसे लगता है फ्रांक को अभी भी कुछ चीज़े करने होती है तो फ्रांक चारली को कहता है कि और एक दिन तुम रुख जाओ चारली कहता है कि मैं आरुक सकता हूँ पर तुम्हारी जोगान है ये तुम्हें मुझे देनी पड़ेगी फ्रांक कहता है कि मैं करनल था मैं कभी भी अपने आम किसी को पे ने देता चारली मारने रहाता तो उसे सिर्फ गोलिया दे देता है चारली जो वहाँ से जाने लग जाता है तो उससे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों करे हो चारली केता है कि गलत है सही गलत मैं फरक में जानता हूँ फ्रैंक केता है कि इसी कुछ भी चीज नहीं होती तुम्हें जो करना है तुम हो कर सकते हो फ्रैंक इस पर बिलिव नहीं करता फ्रैंक और चारली सिटी में घुमते हैं फ्रैंक शेविंग एगरा करता है जब ये रस्ते से चल रहे होते हैं तो फ्रैंक उससे बुछता है कि और भी तुम्हें कुछ चीज़ खाये जा रही है मुझे तुम ये बता तो चारली के ताए कि मुझे ब्राइब दी गई थी मैं अगर हा कок ए देता तो मैं हॉर्वर्ट में जा सकता हूँ फ्रैंक केता है कि तुम्हें ये ले लनी चाहिए तुम्हाजो फ्रैंडी ये बहुत दिरीच है उसके father उसे वह डाल सकते है पर तुम्हें कोई भी help नहीं करने वाला तुम्हें ये chance मिल रहा है तो तुम्हें ये ले लेना चाहिए Charlie उससे कहता है कि ये मैं नहीं करने वाला Frank उसे पुछता है क्यों नहीं करने वाले Charlie कहता है कि ये गले थे वो अपने फारों को नहीं बताने वाला था जैसे Frank ने कहा था वेसी सब कुछ हो रहा है जब रात हो जाती है तो Frank वापस आ जाता है और होटल में आ जाते है नीज़ दिन सुबा जब होती है तो Frank बहुत ही ठक चुका उता है उसे कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा हा था Charlie को लगता है कि हमें सुसाइड कर सकता है इसलिए उसे चीरलेप करने के कोशिश करता है वो कहता है कि हम New York में कुछ करते हैं कहीं हम जा सकते हैं Drive के लिए हम जा सकते हैं जब Frank Drive का नाम सुनता है तब उसे फिर से उमीद आ जाती है इसे Ferrari ड्राइव करने के बहुत ही इच्छा होती है ये दोनों फिर Ferrari के शॉप में आ जाते है ये गाड़ी लेकर टेस्ट ड्राइव करना चाते है पर जो salesman होता है ये उन्हें मना कर देता है वो खेता है कि ये बहुत ही जादा costly है अगर इसको कुछ हो गया तो हम इसे afford नहीं कर पाएंगे फ्राइव बहुत ही पस्पेशी होता है और जो salesman होता है इसे वो bribe दे देता है 2000 डॉलरों से देता है वो इसके बाद ये drive करने के लिए गाड़ी को बाहर ले कर जाते है चारली ये गाड़ी बहुत ही slowly slowly चाहरा होता है तोड़ी देर बाद एक सुमसान जगा पर वो आ जाते है और अब फ्राइव गाड़ी चलाना चाते है फ्राइव को कुछ देख नहीं पाता तो चारली को बहुत ही डर लग रहा होता है फ्राइव को कुछ वे फरक नहीं पड़ता और इस गाड़ी का जो मशीन है इसको उसे फिल करना होता है वो बहुत ही जोर से गाड़ी चलाता है drifting भी इस करियों में वो करता है एक पुलिस ओफिसर इंको देख लेता है और फुलोवर करता है फ्राइव को जोता है इससे आय कॉंटेक नहीं बनाता जिससे उसे पता ना चल सके कि यह अंदा है तो ओफिसर से सौरी केता है वो केता है मेरे बेटे को इस कार का स्पीड देखना था क्या में इसे रिसपोइंटेक कर देता ओफिसर केता है कि हाँ ऐसा है तुम्हें करना चाहिए और ओफिसर इसे छोड़ देने वाला होता है क्योंकि यह करनल है यह उसका रिस्पिक करता है एक टेस्ट्रेक हो जाने के बाद फ्राइंक बहुत ही ठक जाता है चारली फिर उसे होटेल में लेकर आता है चारली को हो कहता है कि मुझे सिगास चाहिए इस सिगार लाने के लिए एक बहुत दूर के स्टोर पर उसे भेज रहा होता है चारली जब नीचे जाता है तब उसे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो कर बड़े वो फिर से होटेल रूम में आ जाता है जब वो रूम में देखता है तो करनल ने अपने जो यूनिफॉम में वो पहन लिये उसके पास गने उसमें बुलेट से और वो आप खुदकुशी करने वाला है चारली उसे रोकता है वो कहता है कि मैं तुम्हें ये करने ने दे सकता करनल कहता है कि मैं करने वाला हूँ तुम मुझे रोक नहीं सकते अगर तुम यहां रुके तुम्हें मार दूँगा और अपने आपको भी मार दूँगा चारली उससे कहता है कि प्लीज ये गन रख दो तुम पेन में हो फ्रांक कहता है कि तुम्हें क्या पता कि पेन क्या होता है फ्रांक कहता है कि मैं तुम्हें मार दूँगा वैसे भी तुम्हारी लाइफ खतम हो चुकी है इसके बाद तुम्हारा करियर ओवर हो जाएगा जैसे तुम्हारे पैरेंस जीते थे वैसे तुम्हें जीना पड़ेगा क्योंकि तुम अच्छे से स्कूलिंग अफोर्ड नहीं कर पाऊंगे चारली अभी में मानने रहा था करनल से वो गन जिन लेता है ये दोनों जगरने लग जाते है करनल फिर से अपनी गन ले लेता है करनल उसे कहता है कि अब मैं तुम्हें मात देने वाला हूँ हो काउंट करने लग जाता है चारली कहता है कि वैसे भी मेरे लाइफ ओवर ही है अभी अभी तुमने कहा है करनल फिर कहता है यह मुझे डाउट है कि मुझे करना चाहिए या नहीं और फिर वो गण रग देता है फ्रांक फिर चारली से ड्रिंक मांगता है और यह दोनों कौच में बैठ जाते है फ्रांक कहता है कि इतने साल मैं सब जीता रहा मेरा एक ही गोल था कि मुझे भी एक company चाहिए थी जैसे wife होती है उसी तरह से compassionate उसे कोई चाहिए था Charlie कहता है तुम अभी भी वो सब पास सकते हो Charlie उसे मजाग मजाग में कहता है कि तुम compassionate हो, तुम easy हो तुमारे पास रहना बहुत ही fun है और तुम जब travel करते हो, तो बहुत ही fun बन जाते हो अब इनका फिर से घर जाने का time आज जाता है जब एक car में होते है, तब Charlie को call आता है उसके जो principal थी, उसने यहने call किया होता है जब एक घर जाएगा, तो एक बड़ी सी meeting होने वाली होती है इसमें यह जो सब incident हुआ है, इसके बारे में hearing होने वाली होती है Charlie को उसके school में फ्रैंक छोड़ देता है जाते हो उसके कही कर जाता है, कि मैं ठीक हूँ, कोई problem नहीं है Charlie का जो face है, वो फिल करता है, वो कैसे दिखता है, यह उससे पता करना होता है जो hearing थी, वो अब start हो जाती है Charlie यहाँ बेठा हुआ होता है, विली जो था, उसके parents भी यहाँ आए हुए है प्रिंसिपल है, फिर room address करने लग जाता है यह फिर विली को pressurize करता है, वो खेता है, कि जो भी सब हुआ था, मुझे clear cut बता हो विली कहता है, कि मेरे contact lenses जो थे, वो on नहीं थे, मैं खुझी बता नहीं सकता उसे बहुत ज़ादा pressurize करने के बाद अपने friends के नाम वो बता देता है अब यह चारली सी question पूछने वाले होते है, तभी वहाँ Frank आ जाता है यह Frank से पूछता है, कि तुम कौन हो, Frank केता है, कि इसके parents यहाँ आनी पाए मैं उनका अच्छा सा friend हूँ, मैं इसके parents की बिहाब में यहाँ बैटने वाला हूँ principal फिर चारली सी question पूछता है, तो उससे पूछता है, कि तुमारे तो eyesight सही है तुम बता सकते हो, कि यह चार लोग थे या नहीं थे चारली केता है, कि मुझे ज़्यादा clear नहीं है, मैं कुछ दीख नहीं पाया उससे फिर से एक chance देता है, बाई चारली कुछ बता दाने फिर यह जो principal होता है, community को कहता है, कि जो फिली था, इसने condy lenses नहीं पेने थे इसे हम कुछ बुलवा नहीं सकते है, पर यह जो चारली है, इसने सब कुछ देखा था यह बिक चुका है, इसलिए हम इस पर बिली नहीं कर सकते है हमारे institute में हम इसे रहने नहीं दे सकते है, इसे हमें expel कर देना चाहिए Frank फिर यहाँ बोलने लग जाता है, वो कहता है, कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जो actual culprit है, उन्हें छोड़ कर दे रहे हो, और इसे तुम सजा दे रहे हो और इसने ऐसा किया भी क्या है, उसके friends के लिए cover कर रहा था इसके पास integrity है, इसकी integrity है maintain कर रहा था इसे बोलने के लिए बोलकर तुम इसे स्नीच बना रहे हो इस institute में तुम सब लोग को स्नीच बना रहे हो ऐसे तुम real world में कैसे जी पाओगे को भी तुम्हारे सामने, अगर मुश्किल आ जाए तुम इससे डर कर भाग जाओगे जो Charlie इसमें integrity है और किसी भी चीज़ के सामने इस डर कर भागेगा नहीं, उसे institute से नहीं निकाल देना चाहिए एक दिन आएगा जब institute को Charlie proud बनाएगा जब Frank अपनी speech कतम करता है, तो committee भी decide करती है कि Charlie को कुछ भी होना नहीं चाहिए Charlie और Frank को बहुत ही खुश होती है इस institute में एक teacher होती है, जो भी Frank की age की होती है उसके पास आती है, उसकी praise करती है Frank उसे directly बोच लेता है, कि क्या तुमारी शादी हो चुकी है यह कुछ भी नहीं बोलती, यह दोनों एक दूसरे से flood करने लग जाते है और यह date पर जाने वाले होते है Charlie Frank की घर उससे चोड़ने के लिए आता है जिस limo में वो आया था, वो इस limo की driver को बहुत सारे पैसे हो दे देता है वो कहता है कि Charlie और में फिर से तुमारे साथ सफर करेंगे यह driver भी उससे बहुत सारे पैसे मिले तो बहुत ही खुश होता है Frank फिर आगे चलता हो हम दिखता है उसके जो granddaughter और grandson जो होते है इनसे वो खेलने लग जाता है अब नीचो लाइफ है इसे वो बेटर बनाना चाहता है चारली भी देख पर खुश होता है और यह movie खतम हो जाती है Thank you